Hello friends, welcome to healthy cooking, happy living. If you really like today's video, please subscribe to the channel, hit the notification bell for further updates of new videos, like, comment and share. Hello friends, so today I am taking this eyebrow face wax. Normally what happens, when we wax the face, then body wax, which is on hand and on leg, puts it on the face. The face of the skin is bad, because it is a very bad type. So I am showing this, Sally Hansen's eyebrow face and lip wax. This is very good, since I used it in 8 years. I am using it. And this is not sponsored video. Of course I am a very small YouTuber. So there is no question about sponsored video. So this is a very good product. I recommend you to use it one time. Let's see what happens. I love this video. I am using it 5-6 times. I use a different color. Like, this place. Here, this place. This place. Here, this place. This place. And here. This place. I use it. This place. It's a little bit. I use it. तो आपका वेक्स गरम हो जाएगा इंस्ट्रक्शन सारा लिखा हुआ है अंदर तो यह आप डालोगे तो रेडी ऐसे चमकते रहेंगे और यह आइब्रॉज का है आप आइब्रो कवर करके वेक्स लगाऊगे तो ऐसे शेप का आइब्रो आइगा और वेक्स लगाने के बाद ऐसे एक लोशन दे देते हैं Sally Hansen Sally Hansen का प्रोड़क्ट वर्ड फेमस है मुझे इंट्रोड्यूस करवाने का कोई जरूरत नहीं है लेकिन मैं इतना अच्छा यूज करके रेजल्ट मिला तो मैंने सोचा मेरा वीवर्स को मैं यह दिखा दू क्यूंकि पार्लर पे बहुत भी पे तो ट्राइ करके मुझे कमेंट करके जरूर बताना कैसा हुआ आपका फेस वैक्स फेस का स्किन बहुत ही सेंसिव और सॉफ्ट होता है तो इसलिए बोडी का उन लोगोंने अलग वैक्स दिया यह ब्रजिलियन फॉर्मूला है इसका वैक्स है देख लीजिए दोनों आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा फिर ऐसे यह घर पे रहता है तो अचनक से कोई पार्टी आ गया या आपका अनिवर्शरी हो बर्दी हो घर पे कोई ओकेशन हो पूजा हो कुछ भी हो आप जल्दी-जल्दी कर सकते है तो अभी मैं डेमो दूंगी आपको अभी देख के से एपर लिप का लुख़ा हो जाएगा यह आप, लिःदी लिखा हुआ पॉर्शन है यह यह रिदी लिखा हुआ पोड़िए मैं इस पे डाल के देख लिया यह ऐसे दिख रहा है, इस पे मतलब यह रैदी है टु अपलाई, अगर यह पोर्शन चला जाता है तो इसके मतल अब आपने देख लिया ना अप्लिकेटर से कैसे करते हैं यह अभी बात मत कीजिएगा मेरी तरह बात नहीं करना चाहिए फिर भी मैं दिखा दिया आपको ऐसे लेके ऐसे करना चाहिए पीछे मेरा हस्बेन हस रहा है क्या मेरा करते करते तो आपके हस्बेन के समने मत कीजिएगा वो भी हसेंगे तो चलिए थोड़ा ड्राइ करके फिर ऐसे उठा लेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊँगी करके उठाना पड़ेगा उंगली से इस डिरेक्शन पे हमेशा हमारा हेर्स होते है तो उल्टा डिरेक्शन पे उठाना होता है ऐसे बाल निकल के आया मैंने ही जानती कैमेरा फोकस कर रहे की नहीं अब देख सकते हो की नहीं थोड़ा ही था क्यूंकि मैंने लास्ट मांथ पे भी के थे हर मांथ पे मैं करती हूँ क्योंकि लिप्स्टिक लगाते हैं तो इधर काला होते हैं तो बहुत खराब लगता है देखने जैसे मूझ है ऐसे लगता है यह ऐसे जुल्फे की पांस वाले जो है यह करने के बाद मेरा फेस बहुत ही क्लीन हो जाएगा और ऐसे करने से मेकप भी बहुत अच्छा करके बैटता है तो मैंने पूरा उठाके फिर आपको दिखा रहे हूँ फेस कितना क्लीन लग रहा है इस पर बहुत सारे हेर्स लगा हुआ है और देखिए इधर लिखा भी है नामबर वन सेलिंग वैक्स ब्रैंड अफ यूसे तो यह बहुत ही अच्छा है तो मेरा मैंने अभी उठा लिया और जो छोटा छोटा लगा हुआ है पार्ट मैं क्या करूंगी इसके साथ इसके साथ एक लोशन देते हैं और एक बार यह वैक्स यूस करने से पहले आप कोई फेस वर्ष से अच्छा करके वर्ष कर लीजिएगा फेस को और यूस करने की 2-3 घंटा तक कुछ नहीं नो सांस्क्रीन और कोई लोशन जेल कुछ नहीं लगाएगा यह लोशन बहुत अच्छा है छोटा है दिखने में बहुत ही कम लगता है मैं अभी लगा रही हूँ यह लोशन जो थोड़ा सा भी लगा हुआ है थोड़ा सा जो लगा हुआ है यह लोशन लगा के पांच मीट बाद मैं ऐसे ऐसे करूँगी तो उठ जाएगा एक जन भी यूज़ करें यह वीडियो देखके और एक लेडी भी बेनिफीटेड हो तो मेरे लिए वही बहुत ही अच्छा बात होगा इसका नाम है सैली हैंसल का एक्स्ट्रा सूध आफ्टर केर लोशन यह एक्स्ट्रा सूधिन है तेखिये ऐसे जो वेक्स करने के बात थोड़ा लाज हो जाता है स्कीन थोड़ा गोटा गोटा लगता है 10 मईट बाद यह लगने के 10 मईट बाद चला जाता है उमीद है आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बता ला अभी 10 मिन बाद मैंने wash करूंगी और मैं wash करके face को फिर आपको दिखाऊंगी तो अभी आप देख सकते हैं मेरा clean face and new look hopefully आपको अच्छा लगा होगा तो subscribe तो जरूर कीजिएगा और facebook और instagram पे मुझे follow कीजिएगा please और मुझे comment करके बताईएगा आपको कैसे लगा thanks for watching have a great day bye